नमस्कार दोस्तों, OEX की नई अपडेट आई है, उसको कैसे विड्रा करना है ये सारा आज मैं इस वीडियो में आपको दिखाने और बताने जा रहा हूँ। आज मैं काफ़ी दिन बाद आया हूँ, लेकिन सही टाइम पे आपको सही अपडेट देने जा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग अभी तक यहाँ क्लेम के बटन पे क्लिक करके लगातार माइनिंग कर रहे होंगे, तो अभी आपको इसका रिजल्ट मिलने वाला है। क्या होने वाला है और क्या अभी चल रहा है वो सब कुछ इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पे अनाउंसमेंट वाले सेक्शन में आप देखेंगे तो यहाँ पे एक नई अपडेट आई है। यहाँ पे आप देखेंगे, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे रीड करेंगे तो इन्होंने बताया है, जो आपको पहले भी अपडेट मिल चुकी होगी, कि अप्रैल तेरह से इसका विड्रा जो है वो स्टार्ट हो जाएगा और आप अपना वॉलेट एड्रेस यहाँ पे सबमिट कर पाएंगे। और जो ये एंड होगा तो ये एंड हो जाएगा सत्ताईस अप्रैल, यानी कि आपके पास सिर्फ पंद्रह दिन का ही समय रहेगा। अगर किसी ने ध्यान नहीं दिया और पंद्रह दिन उसके बीत गए तो उसके बाद उसके जो OEX के टोकन हैं वो उसके नहीं रहेंगे, यानी कि वो बर्न हो जाएंगे या फिर OEX उनको किसी और काम में यूज कर लेगा। अब यहाँ पे मैं आपको मेन मेन पॉइंट जो है वो बताने जा रहा हूँ। इन्होंने अपना डिस्कॉर्ड भी लॉन्च कर दिया है, उम्मीद करता हूँ वो भी आपको अपडेट मिल चुकी होगी कहीं ना कहीं से। अब यहाँ पे इन्होंने सारा बताया है कि हमको यहाँ पे कैसे अपना वॉलेट एड्रेस यहाँ पे सबमिट करना है और कैसे ये विड्रा होगा। बहुत ही सिंपल है, जिस टाइम पे ये विड्रा होगा फुल डिटेल में वीडियो आएगी। तो प्लीज़ एक बार फिर रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने खाली सब्सक्राइब भी किया हुआ है तो बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और जो वो इम्पोर्टेंट अपडेट रहेगी, जैसे आपको विड्रा करना रहेगा, आप मिस नहीं कर पाएंगे। अब ये जो इनकी मीडियम की पोस्ट है इस पर हम लोग सीधा क्लिक करेंगे। सारा रीड कर लिया है, सब कुछ मैंने कर लिया है, मेन पॉइंट ही आपको इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। अब यहाँ पे हम लोग जाएंगे तो नीचे इन्होंने बताया the Satoshi app team is excited to announce that starting April तेरह users can submit their wallet address for OEX, यानी कि अप्रैल तेरह से अगले महीने की तेरह तारीख से जितने भी हम यूजर्स हैं हम अपना वॉलेट एड्रेस यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। Withdrawal and complete facial recognition within the app, यहाँ पे हमारी एक बार फिर से फेशियल रिकॉग्निशन भी यहाँ पे होगी, यानी कि फेस वेरिफिकेशन हमारी होगी। This guide provides a detailed walkthrough of the process ensuring you are preparing before the April सत्ताईस डेडलाइन। तो यहाँ पे बताया गया है कि भाई आप अप्रैल सत्ताईस से पहले, यानी सत्ताईस एंड डेट है, इसके बाद नहीं कर पाएंगे, आप तैयार हो जाएं। इसलिए हमने यहाँ पे बता दिया है कि कैसे आपको यहाँ पे अपना वॉलेट एड्रेस जो है ऐड करना है और कैसे विड्रा करना है। वॉलेट एड्रेस सबमिट Submission window, mark your calendar. तो यहाँ पे फिर से डेट दी गई है अप्रैल तेरह से लेकर अप्रैल सत्ताईस तक ये सारा काम जो है यहाँ पे होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने बताया है, remember without submitting your wallet address withdrawing your OEX token will not be possible. यानी कि जो हमारा वॉलेट एड्रेस है उसको हम लोग अगर यहाँ पे सबमिट नहीं करेंगे तो हमारे OEX token जो है उनको विड्रा करना पॉसिबल नहीं होगा। Step by step withdraw process. अब यहाँ पे पहला स्टेप क्या है, accessing the address binding upon the withdrawal functions activation you will find the address binding option within your asset detail. Asset detail जो हम लोग देखते हैं वहाँ पे हमारे को जो बिंडिंग का है हमारा एड्रेस हमारे को बाइंड करना है यहाँ पे, वो हमारे को मिल जाएगा। Here is how to navigate this first crucial step. तो यहाँ पे बताया है कि भाई कैसे हमारे को इसको पहले स्टेप को कंप्लीट करना है। सेम वही है जैसे हमने कोर कॉइन विड्रा किए थे, सारी प्रोसेस वही है। यहाँ पे हमारे को जब हम एसेट की डिटेल में जाएंगे तो लिंक विड्रा एड्रेस यहाँ पे हमारे को दिखाई देगा। उसके बाद हमारे को ध्यान से आप वीडियो को देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप या मिस मत करिएगा। अब यहाँ पे ये ऑप्शन हमारे को दिखाई देगा, linking your withdraw address, click on the link withdraw address. Link withdraw address यहाँ पे हमारे को क्लिक करना है। जब ये ऑप्शन हमारे पास आ जाएगा, button promotes you to enter your fund password, आपको अपना फंड पासवर्ड एंटर करना है। और अगर आपने अपना फंड पासवर्ड अभी तक नहीं बनाया है तो आपको एक फंड पासवर्ड बना लेना है जो आपका रहेगा छः डिजिट का, और उसको आपको लिख के रख लेना है और ध्यान रखना है। Remember your fund password should differ from your login password, यानी कि आपका जो लॉगिन पासवर्ड है उससे अलग आपका फंड पासवर्ड यहाँ पे होना चाहिए। तो ये आपको फंड पासवर्ड यहाँ पे आपको बना लेना है। Before linking please set the fund password, ऐसा कुछ आपके सामने आएगा तो आपको फंड पासवर्ड जो है सेलेक्ट कर लेना है। वो जब ये रियल में ये होगा तब मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा कि कैसे आपको करना है। अब स्टेप थ्री यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको वॉलेट एड्रेस देना है और उसके बाद यहाँ पे एसेट पासवर्ड देना है और OEX link withdraw address यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। बस सिंपल सी, बहुत ही सिंपल प्रोसेस यहाँ पे है। इसके बाद आपको completion of on chain transfer with your wallet address linked your on chain transfer is ready to go, यानी कि रेडी टू गो ये हमारा तैयार यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे हमारा दिखा देगा कि आपका विड्रा हो चुका है, स्टेटस कंप्लीट हो चुका है, ये आपका यहाँ पे विड्रा हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे एक बात और यहाँ पे इन्होंने स्पेशल नोट दी हुई है, special note on facial recognition, if facial authentication is required at any stage any stage the app will guide you through the necessary steps to ensure your identity verification is seamless and secure. यहाँ पे बताया गया है कि आपको जब फेशियल रिकॉग्निशन करना होगा, अगर ज़रूरी होगा कि आपको फेशियल वेरिफिकेशन करनी ही है, तो ये आपको गाइड कर देगा स्टेप बाय स्टेप कि अब क्या करना है, आगे क्या करना है, जो कि मैं वीडियो में आपको कंप्लीट बता दूंगा। Update your app and submit your wallet address before the deadline. तो ये अभी तेरह अप्रैल से शुरू होगा, अपडेट आएगी, अपडेट आपको कर लेनी है, ऐप अपडेट आएगी उसकी भी वीडियो आ जाएगी। तो आपको ये सारा काम कर लेना है, आपको बिल्कुल निश्चिंत रहना है, स्टेप बाय स्टेप आपको सब कुछ बताया जाएगा। अभी तक आपने अगर कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ आप लोग क्लिक कर रहे हैं क्लेम के बटन पे, तो आपने कुछ नहीं खोया है और ना ही आपने कुछ मिस किया है। ये एक बहुत बड़ी अपडेट आ गई है। अब टाइम आ गया है, जैसे कोर लॉन्च हुआ था वैसे ही OEX लॉन्च होने का अभी फ़िलहाल टाइम आ गया है। टेस्टनेट भी चल रहा है लेकिन वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, मैंने कई बार कोशिश कर ली है, इसलिए उसकी वीडियो नहीं आई है। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक भी दिया हुआ है, आप telegram channel को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। रियल टाइम में कोई अपडेट आएगी या कोई लिंक वहां पे पोस्ट करना होगा तो वो आपको telegram channel पे मिल जाएगा। दोस्तों ये थी आज की अपडेट, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.